जो खाद्य प्रबंधन है, सबसे पहला है कि उत्पादकता हमारी बनी रहे, इसके लिए हम अपने पशुओं के स्वास्थ्य प्रबंधन के साथ साथ उसके आहार प्रबंधन पर भी आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। जो थंब रूल है वो कहता है कि आपके पशुओं को के शरीर भार का आपको ढाई से तीन परसेंट ड्राई मैटर डेली देना है उसकी उत्पादकता बनी रहने के लिए। तो अगर हम एक 400 किलो की गाय के लिए कैलकुलेट करते हैं तो प्रतिदिन 10 से 12 किलोग्राम ड्राई मैटर इंटेक उसके लिए होना चाहिए। तो थंब रूल के हिसाब से अगर ढाई परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं तो प्रतिदिन आपके पशु को कम से कम साढ़े छः किलोग्राम जो दो two third and one third अर्थात टू थर्ड हम लोग उसका ग्रीन रफेजेज और ड्राई रफेजेज से पूर्ति करते हैं और वन थर्ड उसका कंसंट्रेट मिक्सचर से पूर्ति करते हैं। तो एक 400 किलो की गाय को हमें साढ़े तीन पर के जी प्रतिदिन उसका दाना मिश्रण देना है और साढ़े छः के जी अर्थात जो भी हरा और सूखा चारा से उसकी पूर्ति करनी है। उस साढ़े छः के जी का फिर टू थर्ड हमें ड्राई रफेजेज से और वन थर्ड ग्रीन रफेजेज अर्थात घास और से पूर्ति करना है। तो चार से पाँच के जी हमको प्रतिदिन भूसा और ढाई के जी जो हमें हरा चारा से ड्राई मैटर इंटेक पूरा करना है, उसके लिए हमें कम से कम 10 से 15 किलोग्राम प्रतिदिन हरा चारा और साढ़े तीन से चार किलोग्राम आपको दाना मिश्रण। अगर इतना हम अपने पशुओं को देते हैं तो 10 किलो लीटर तक दूध करने वाली गायों के लिए हमारा ये बैलेंस राशन होता है। और अब आपको कंसंट्रेट मिक्सचर में जहाँ तक है आप बाज़ार में उपलब्ध जो सुधा दाना है या जो पशु आहार आता है, या आप चाहें तो अपने घर पर भी आप दाना का निर्माण कर सकते हैं। इसके लिए जो आपके पास उपलब्ध संसाधन है, इसमें हमें ध्यान देना है कि आपके पास अगर मक्का की अधिकता है, गेहूं की अधिकता है, तो अगर 100 किलो दाना बनाना है तो आपको उसमें एक थंब रूल के हिसाब से और एक लेमैन के हिसाब से दोनों में अंतर आएगा। लेकिन एक किसान के लिए जो सबसे आता अच्छा रहेगा कि आप उसका 40 भाग आप कार्बोहाइड्रेट अर्थात मेज और गेहूं से पूर्ति करें। आपके पास ज़्यादा गेहूं है तो आप 20 से 25 केजी गेहूं, 10 से 15 केजी मक्का। अगर आपके पास मक्का ज़्यादा है तो 25 केजी आप मक्का और 10 से 15 केजी गेहूं, तो कार्बोहाइड्रेट पोर्शन पूरा हो जाएगा। और फिर 15 भाग उसका जो है वो चोकर से, 15 भाग दाल की चुन्नी से और 15 भाग उसको खल्ली से पूर्ति करें। तो इस तरह अगर हम ये करते हैं और फिर 2 से 3 केजी छोआ गुड़ एक के जी मिनरल मिक्सचर और एक के जी साधारण नमक या आयोडाइज्ड नमक का इस्तेमाल करते हैं तो आपका 100 केजी दाना तैयार होगा। और ये दाना आपके, आप जब अपने से बनाएंगे तो ये गारंटेड है कि उसमें किसी तरह का मिक्स नहीं है और वो शुद्ध दाना होगा और उसको आप, आप अपनी आवश्यकता के हिसाब से बनाएंगे।